नरेंदर बोधी 9 जून 24 की शाम 7 मच का 15 बज़े लगाता तीसरी बार प्रधान मंत्री पद की शपत लेंगे सवसर पर उनके साथ एंडी की 14 सायोगी दलों के 18 सांसद भी मंत्री पद की शपत ले सकते हैं इन में से 7 कैबिनेट मंत्री होंगे जबकि बाकी 11 को सुवतंतर प्रभार और राज्य मंत्री के रूप में शपत दिलाई जाएगी हालांके इसके अधिकारी का जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है सुत्रों के अनुसार तीन दर्जन से अधिक सांसद मंत्री पद की शपत ले सकते हैं टीडीप, जेडीउ से दो दो और शिवशेना से एक कैबिनेट मंत्री बनने की संभावना जताई जा रही है इसके अलावा एनसीप, एलजेपी और जेडीएस के कोटे से भी कैबिनेट मंत्री शपत ले सकते हैं टीडीप की एक सांसद ने बताया कि किस दल से कितने मंत्री बनाए जाएंगे इसका फोर्मूला पहले ही तै किया जा चुका है इसे लेका सारवजनिक रूप से किसी तरह की चर्चा करने की जरूरत नहीं है सभी दल इस बात पर सहमत है कि परधान मंत्री जिसे जो जिम्मेदारी देंगे वे उसे निभाएंगे जेडी यू सांसद लवली आनंद ने रेलवे मंत्राले के सवाल पर कहा है कि जेडी यू को ये मंत्राले बिलकुल मिलना चाहिए पहले भी ऐसा ही था जेडी यू सांसद ने बिहार के लिए विशेष राज्ये की दर्जे की मांग भी दोराई है इससे पहले नरेंदर मोदी को शुकरवार साथ जून को लगाता तीसरी बार NDA का नीता चुना गया पुराने संसद भवन के सेंट्रल होल में NDA संसद ये दल की बैठक हुई इसमें NDA के सभी 233 में लोग सभासांसद, राजव सभासांसद और सभी राजयों के मुख्य मंत्री और डिप्टी सीम की मौजूदगी में सुबह 11 बजे से इस पर मुहर लगाई गई इसके बार NDA ने 2-3 बजे सरकार बनाने का दावा पेश किया गढ़बंदन के नेताओं ने राश्टरपती द्रोपरदी मुर्मू को समर्थन का पत्र सोफा फिर शाम 6 बजे मोदी राश्टरपती मुर्मू से मिले राश्टरपती ने उन्हें सरकार बनाने का न्योता दिया बैठा की बाद मोदी ने भाश्पा के वरिष्ट नेता अलार क्रिशोनादवानी, मुडली मनोहर जोशी और पूर्वराश्टर पति रामनाथ कौविन से उनके घर जाकर भेट की